कोई पुछे शम्षान कब्रिस्तान, कोई बताए खुद को सच्चा जने उधारी, कोई मुल्क से चाहे आजादी, जाने कौन सा युग है ये, जहां धर्ती खून की प्यासी, जहां धर्ती खून की प्यासी. नमस्कार दोस्तो, आपके साथ मैं हूँ पुनम सिंग, दोस्तो, दस साल कॉंग्रेस की सरकार रही, हमें कैसा प्रधान मंतरी मिला, जो लंबे समय तक चुप्पी साधे रहा, गटना कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, मुद्दा कितना ही गंभीर क्यों ना हो, तबके हमारे प्र प्रधान मंतरी चुप्पी साधे रहते, 2014 के लोकसभा इलेक्षन में, भाजबा को नरेंदर मोदी के प्रभावशाली भाशनों और लुभावने वादों के कारण भारी भहुमत से जीत हासिल हुई, हमें कैसा प्रधान मंतरी मिला, जो अपने भाशनों और जुमलों से भी पीचा जा सके, कैसे उनसे वोट बटोरे जा सके, फिर वादे वो चाहे सच कर पाएं या ना कर पाएं, अच्छे दिन आने वाले हैं, अच्छे दिन तो नहीं आएं, लेकिन हाँ, देश की जनता को नोट बंदी, GST, और गोरक्षा के नाम पर कतले आम से दो-चार जरूर ह होना पड़ा, एक ऐसा प्रधानमंतरी जो हमें सिखा रहा है कि अपनी गलतियों को अपने से बड़ों पर कैसे थोपा जाएं, अब देखी ना, जवाहरलाल नहरू पर उनके तंज कसना, स्वर्गे राजीव गांधी पर उनके तंज कसना, वो बता रही है कि जवाहरलाल न नीचे कैसा दिखाया जाए, यह भी हमारे मानन ये प्रधानमंतरी हमें सिखा रहे है, राहुल गांधी को पक्पू कहना, शहजादा कहना, आज हम से पुछा जाता है दोस्तों कि हमें सम्चान चाहिए, या कबरिस्थान चाहिए, हमें मंदिर चाहिए, या मसजिद सभी राजनीतिक दल चाहे वो कॉंघरेंस हो या बाके के राजनीतिक दल हूँ. जो धर्म के नाम पर राजनीती हो रही है इसमें सभी के सभी दल शामिल है जो सबीच हमारे देश में अलापा जा रहा है. कॉंग्रेस हैं खुद को साबित करने में लगी है कि भाईया हम भी ना खाली सिंदू पार्टी है राहूल गांदी जो है वो सच्चे जन्य उधारी बंडीत है दूसरी तरफ दोस्तो अलपेश ठाकुर, जिगनेश मेवानी, हार्दिक पटेल, कन्हिया है जो आरक्षन एक विशेज जाती के लिए उचा दर्दा दिलाने की होड में लगे हुए आजादे की मांग करते हैं लेकिन आजादे किसकी और किस से कोई नहीं बता सकता जब इनसे पूछा जाता है किसी भी राजनीतिक दल के पास, किसी भी युवा के पास इन बातों के कोई भी जवाब नहीं है देखे दोस्तों घोटाले, दंगे और किसानों द्वारा आत्महत्याएं किसान जो आत्महत्याएं करती थी, वो ये नहीं है कि 2014 के बाद से करने लगे हैं या घोटाले जो है 2014 के बाद से शुरू हैं ना, ये सभी चीजे, ये ही घोटाले, ये ही दंगे और किसानों द्वारा आत्महत्याएं 2014 से पहले भी हुई और आज भी हो रही हैं बस आकडे घट रहे हैं और बढ़ रहे हैं आज हम जल रहे हैं हमारे शहर, हमारे लोग, हमारे घर सब हिंदू और मुस्लिम और दलित की आग में जल रहे हैं क्या आपने कभी सोचा है कि कोई भी राजनेतिक दल या नेता ऐसा नहीं है जो साथ मिलकर देश की भलाई के लिए, हर एक नागरिक की भलाई के लिए काम करता हो क्या सचमुच हम संपरदाईता के आग में जलना चाहते हैं आप बताएए दोस्तों क्या आप जलना चाहते हैं हिंदू मुस्लिम की राजनिती में हिंदू मुस्लिम के नाम पर ये दलित के नाम पर मुद्दे सिर्फ यहीं सीमित नहीं है कि हमें हिंदू या मुस्लिम के नाम पर बाटा जा रहा है हमें एक जातिव विशेश के नाम पर या दलित होने के नाम पर बाटा जा रहा है मुद्दे और भी हैं दोस्तों और बेहत गंभीर है जिनके बारे में सोचना अभी बाकी है हम आपको छोड़े जा रहे हैं इसी के साथ कि आप भी सोचें कि आप क्या चाहते हैं वोट तो बाप डाल चुके हैं मद्दान भी अपने अंतिम चरन में है अब बस एक चरन के चुनाव बाकी है अब तो कुछ भी नहीं हो सकता लेकिन हाँ आगे के लिए सोचे दोस्तों ध्यान दीजी चिंतन कीजिए मनन कीजिए कि आपको कैसी सरकार चाहिए हम कैसा राजनेता चाहते हैं आखिर अपने नेताओं से हम क्या चाहते है फिलहाल दोस्तों आपको सोचना नहीं है आपको बिना सोचे बिना समझेना हमारा जो दा बेल है इसका आइकन को प्रेस करना है सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करना है लाइक करना है और शेयर करना है और हाँ मैं हर बार कहती हूँ दोस्तों कि अपने कमेंट कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें क्योंकि आपके कमेंट हमारे लिए सबसे ज़ादा माइने रखते हैं आज के लिए बस इतना ही दोस्तों अब चाहती हूँ आपसे इजाजत नमस्कार